नावल Tery Sang Chalin Gay Har Dam, किस्त नंबर सात। ज़हरा का आज निकाह था। घर में तैयारियां हो रही थीं। नताशा और अकबर बताए गए वक्त से पहले टपक पड़े थे। नताशा ने काफ़ी महंगा मेकअप ड्रेस पहना हुआ था। वो बहुत इतरा रही थी। बात बात पर अपने कपड़ों की कीमत बताने लगती। ज़हरा जो काफ़ी बोर हो चुकी थी, उसके दिमाग में एक तूफान आया। उसने बड़ी चालाकी के साथ मेज़ का पाँव नताशा की कमीज़ के सिरे से टिका दिया। भाभी, अकबर भाई आपको बुला रहे हैं बाहर। ज़हरा ने खुद से शोशा छोड़ा और हंसी दबाकर खड़ी हो गई। नताशा जाने के लिए खड़ी हुई तो चिरर की आवाज़ के साथ ही इसकी फैंसी और महंगी कमीज़ फट गई। हाय अल्लाह, ये क्या हो गया? जहां नताशा की हाय निकली वहीं ज़हरा का कहका छूटा। अरे दस हजार का जोड़ा तो फट गया, अब क्या करें? ज़हरा ने मासूमियत से कहा। नताशा ने कहर आलूद नज़रों से इसे देखा। एमन ने जल्दी से नताशा पर शॉल डाली और ज़हरा को कमरे में जाने का इशारा किया। ज़हरा हंसी जब्त करती अंदर चल पड़ी। खैरियत से निकाह हो गया। सब लड़कियां ज़हरा को छेड़ रही थीं। दूल्हा दुल्हन को बिठाकर तस्वीरें खींची गईं। जब्बार नोट कर रहा था कि एमन कुछ परेशान सी है। सब मेहमानों के जाने के बाद जब्बार एमन को लेकर कमरे में चला गया। एमन, क्या हुआ, सब ठीक है ना? जब्बार ने उसे बेड पर बिठाया। जब्बार, हमारी शादी को काफ़ी अरसा हो गया है, मगर अभी तक कोई खुशखबरी। एमन कहते कहते रुक गई। जब्बार ने उसे सर्द आंखों से देखा। एमन, ये सब क्या है? जब अल्लाह चाहेगा तब हो जाएगा बच्चा, अभी क्या जल्दी है? क्या किसी ने कुछ कहा है? वो आज एक दो आंटी ने मुझे डॉक्टर का पता दिया है। जब्बार, सब मोहल्ले वाली बातें करती हैं, एमन ने परेशानी में कहा। एमन खबरदार, आज के बाद किसी की भी बात पर ध्यान दिया। और अभी कौन सा सालों बीत गए हैं शादी को, अभी तो हम घूमेंगे, फिर जब अल्लाह ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा, जब्बार ने उसे समझाया। एमन ने सर हिलाकर जानलेवा मुस्कुराहट फेंकी। जब्बार इसकी मुस्कुराहट से दिल पकड़कर रह गया। उफ, बहुत थक गई मैं, इतना भारी ड्रेस, हाय मेरी तो कमर टूट गई। ज़हरा अपने कमरे में दुहाइयां दे रही थी। अभी वो चेंज करने जा रही थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। उफ, कौन है अब? ज़हरा मुंह बनाती दरवाजे की तरफ बढ़ गई। दरवाज़ा खुलते ही जुबैर अंदर दाखिल हुआ और डोर लॉक कर लिया। अरे अरे कहाँ चले? ज़हरा ने हैरत से कहा। अपनी बीवी के पास। जुबैर ने उसे कमर से पकड़कर करीब किया। जुबैर, मैं थकी हुई हूँ, मुझे सोना है। ज़हरा ने खालिस बीवियों वाला रोब जमाया। मैं तो अभी किसी खास मकसद से आया हूँ, जुबैर ने बेड पर बैठते हुए कहा। कौन सा मकसद? ज़हरा ने हाथ कमर पर टिकाए। किस लूंगा आज बस, जुबैर ने हाथ ऊपर करके कहा। किसका नाम सुनकर ज़हरा के रोंगटे खड़े हो गए। जुबैर प्लीज जाओ, वरना मैं शोर मचा दूंगी, ज़हरा ने धमकी दी। ओह तो मचा दो शोर, जुबैर ने लापरवाही से कहा। अम्मी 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 बचाओ बाजी।
ज़ाहरा ने चिल्लाना शुरू कर दिया। इस अचानक हमले से जुबैर घबरा गया। वो सोच भी नहीं सकता था कि ज़ाहरा अब भी वैसी ही है। जुबैर एकदम उठ खड़ा हुआ। जा रहा हूँ, प्लीज़ चुप करो। जुबैर ने उसे चुप कराया, मगर तब तक एमन और शहर बानो कमरे को पीटने लग गई थी। ज़हरा क्या हुआ? दरवाज़ा खोलो। ज़हरा ने बढ़कर दरवाज़ा खोला। क्या हुआ? एमन ने घबरा कर पूछा। कुछ नहीं, वो ये। ज़हरा ने मुड़कर देखा तो कमरे में जुबैर मौजूद ना था। क्या हुआ लाडो? शहर बानो मजीद घबरा गई। वो छिपकली देख ली थी तो डर गई। वो भाग गई है। अब आप जाएं, मैं चेंज कर लूं। ज़हरा ने घबरा कर कहा। ज़हरा तुम भी ना, चेंज करो और सो जाओ। जान निकाल दी थी तुमने मेरी, एमन ने कहा और शहरबानो के साथ बाहर चली गई। ज़हरा ने कमरा लाक किया और जुबैर को आवाज़ दी। जुबैर बेड के नीचे से बाहर निकला। शैतान की नानी, जुबैर गुस्से से कहकर कमरे से निकल गया। ज़हरा के कहके ने उसका दूर तक पीछा किया। एमन एक सुनसान जंगल में खड़ी इधर उधर देख रही थी। घुप अंधेरा था, मगर कहीं कहीं चांद की रोशनी पड़ रही थी। एमन घबराती हुई आगे बढ़ने लगी। पत्ते इसके पैरों के नीचे आकर अजीब खौफनाक आवाज पैदा कर रहे थे। अचानक एमन को सामने से कोई आता दिखाई दिया। ये वही साया था जो उसे पहले भी नजर आ रहा था। एमन ने घबराकर कदम रोक दिए। वो साया इसके करीब आया और इसके कपड़े खींचकर उतारने लगा। एमन रो रो कर इससे फरियाद कर रही थी, मगर उस पर कोई असर नहीं था। देखते देखते एमन बिल्कुल नंगी हो गई। इस साये ने एमन को जमीन पर धक्का दिया और इस पर झुका। नहीं! एक चीख के साथ एमन की आंख खुल गई। वो बहुत घबराई हुई थी। जब्बार इसके पास परेशान सा बैठा था। एमन जमीन पर बरना हालत में बैठी हुई थी। जब्बार की आवाज़ इसके कानों में नहीं पड़ रही थी। न जाने जब्बार क्या बोल रहा था। एमन का दिमाग चकराने लगा और वो वहीं बेहोश हो गई। जब्बार की आंख खुली तो एमन रो रो कर किसी से फरियाद कर रही थी। वो कह रही थी, मुझे जाने दो, मैंने कुछ नहीं किया। एमन अपने कपड़े खुद ही उतार रही थी। कपड़े उतार कर उसने दूर फेंके और एक चीख के साथ होश में आ गई। जब्बार बहुत घबराया हुआ था। एमन दोबारा बेहोश हो गई। साथ वाले कमरे से चीख सुनकर सब लोग दरवाज़ा खटखटाने लगे। जब्बार ने एमन को जल्दी से कपड़े पहनाए और बिस्तर पर लिटाकर दरवाज़ा खोला। शहरबानो और सदीक अंदर दाखिल हुए। जब्बार ने उन्हें सारी बात बताई और कहा, एमन अक्सर रात को ऐसे ही करती है, मगर अगले दिन इसे कुछ भी याद नहीं होता है। सब लोग काफ़ी परेशान हो गए। एमन की आंख खुली तो सुबह के दस बज रहे थे। उसने कुछ देर छत को घूरा और उठकर फ्रेश होने लगी। फ्रेश होकर नीचे गई तो उसे घर में सब लोग हंस हंस कर बात करते नजर आए। एमन ने इन सबको इग्नोर किया और बाहर लॉन में जाकर घास तोड़ने लगी। एक जगह घास साफ करके इसने वहां की मट्टी चाटना शुरू कर दी। काफ़ी सारी मट्टी खाने के बाद वो उठी और अपने कपड़े उतारने लगी। जब वो बिल्कुल नंगी हो गई तो इसने अपना जिस्म नोचना शुरू कर दिया। इसके जिस्म पर काफ़ी जख्म बन गए। फिर एक झटके के साथ वो बेहोश हो गई।
जब्बार अपनी फैमिली के साथ एमन के बारे में बात कर रहा था जब एमन इसे लॉन में जाती नजर आई। वो सब उठकर इसके पास गए और उसे आवाज़ें देने लगे, मगर एमन कोई जवाब दिए बगैर मट्टी खोद रही थी। एमन ने जब मट्टी खाना शुरू की तो जब्बार ने उसे पीछे हटाना चाहा, मगर लाख जोर लगाने के बावजूद उसका जिस्म हिल तक नहीं रहा था। वो दीवार की तरह मजबूत और भारी थी। एमन ने अपने कपड़े उतारने शुरू किए तो सब लोगों ने मुंह दूसरी तरफ कर लिया। जब्बार और शहरबानों की लाख कोशिश के बावजूद वो एमन को काबू नहीं कर पा रहे थे। अचानक जब्बार ने दरूद पाक पढ़कर एमन पर फूंका तो वो बेहोश हो गई। जब्बार के फूंक मारते ही एमन बेहोश हो गई। शहरबानों ने जल्दी से उस पर शॉल डाली और जब्बार उसे उठाकर कमरे में ले गया। सब लोग हैरत से मुंह खोले खड़े थे। किसी की समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। जब्बार ने डॉक्टर को घर बुलाया। डॉक्टर ने कुछ खास जवाब ना दिया। दवाइयों से एमन की सेहत ठीक हो रही थी, मगर वो बदस्तूर खामोश थी। बातचीत करना बंद कर दिया था। आखिर थक हार कर सब ने उसे एक अच्छे दिमाग के डॉक्टर से मिलवाने का फैसला किया। एमन की हालत ठीक हुई या मजीद बिगड़ गई, ये जानने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।